Good morning students, myself Prince Singh and I welcome you all to my YouTube channel. Students, हम लोग अपनी PYTHON सीरीज में लास्ट लेक्चर में लिस्ट टॉपिक को खत्म कर चुके हैं। हमने 2D list last topic cover किया था, उस पर ट्रैवर्सल, उसका, उसकी डायनामिक एंट्री और कैसे कौन-कौन से प्रोग्राम्स उस पर बन सकते हैं वो मैंने प्रैक्टिस करा दिए थे। आज हम लोग अपनी PYTHON सीरीज में एक नया टॉपिक, नया चैप्टर शुरू करने जा रहे हैं, that is tuples. अब जिस स्टूडेंट ने लिस्ट पढ़ा हुआ है ना पूरा, उसके लिए टपल समझना कोई बड़ी बात नहीं है। टपल्स बिल्कुल लिस्ट जैसे ही है, थोड़े बहुत माइनर डिफरेंसेस हैं, वो मैं आपको बताऊंगा कि क्या-क्या डिफरेंसेस हैं। जैसे जो बहुत मेजर डिफरेंस है दोनों में वो ये कि एक म्यूटेबल है तो दूसरा इम्यूटेबल है। मतलब लिस्ट म्यूटेबल है, उसके अंदर के एलिमेंट्स को आप बदल सकते हो। अगर लिस्ट के 2 इंडेक्स पे 74 पड़ा है तो आप उस 74 को 78, 120 कुछ भी नंबर से चेंज कर सकते हो। मगर यही चीज टपल में अगर लिस्ट टपल के 2 इंडेक्स पे 78 पड़ा है तो वो हमेशा 78 ही रहेगा, आप उसे नहीं बदल सकते। क्यों? क्योंकि टपल एक इम्यूटेबल टाइप है। ठीक, तो ऐसे ही और कुछ माइनर डिफरेंसेस हैं। ये तो एक बहुत मेजर डिफरेंस था कि एक में चेंजेस अलाउड है, दूसरे में नहीं है, मगर कुछ माइनर डिफरेंसेस भी है, वो मैं आपको दिखाऊंगा। अभी कोडिंग में बताऊंगा कि कैसे कैसे आप टपल बना सकते हो। इंडेक्सिंग का रोल तो सेम लिस्ट वाला ही है, जो लिस्ट में इंडेक्स है वही टपल के भी इंडेक्स है, ठीक है। मगर क्योंकि इसमें चेंजेस नहीं हो सकते तो शायद कुछ क्वेश्चंस ऐसे होंगे, जैसे हमने लिस्ट में ना काफी सारे क्वेश्चंस प्रैक्टिस करे थे अपने वीडियोस में, जिसमें मैंने लिस्ट को बदला था। जैसे वो एलिमेंट जो इवन है उनको हाफ कर देना, वो एलिमेंट जो ऑड है उनको ट्रिपल कर देना, या इंटरचेंज करना वैल्यू को, लिस्ट के जीरो इंडेक्स को लास्ट से इंटरचेंज कर देना। तो ये सब टपल में नहीं हो पाएगा स्टूडेंट्स। हाँ, अगर टपल से डेटा डिस्प्ले करना है वो अलाउड है, मगर चेंजिंग जहां पे भी वैल्यू में बदलाव होगा टपल वहां पे वर्क नहीं करेगी, ठीक है। तो आज हम टपल की इंट्रो स्टार्ट करते हैं। आज मैं इंट्रोडक्शन दूंगा कि टपल होता क्या है, उसको इंडेक्सिंग कैसे देता है सिस्टम, और कैसे कैसे हम उसे ऑपरेट कर सकते हैं, इंडेक्सिंग के एलिमेंट को कैसे बुलाया जा सकता है, आज उसके बारे में रहेगा, ठीक है। चलते हैं हम अपनी कोडिंग स्क्रीन पे। आज हम इंट्रोडक्शन पढ़ेंगे टपल्स का।
तो स्टूडेंट्स आ गए हम लोग अपनी कोडिंग स्क्रीन पे। सबसे पहले मैं आज की हेडिंग डाल देता हूँ, that is tuples in Python, ठीक है, Tuples In Python. आज मैं आपको ना टपल्स की इंट्रो दूंगा कि टपल होता क्या है और लिस्ट से वो कैसे डिफरेंट है, ठीक है। होता क्या है टपल, सबसे पहले टपल के बारे में जानते हैं। A tuple is a collection, collection of data. A tuple is a collection of data enclosed within circular brackets. जब आप मल्टीपल डेटा को सर्कुलर ब्रैकेट के अंदर एनक्लोज करते हो, enclose with, uh, within circular brackets, उस चीज को टपल्स बोलते हैं, ठीक है। आप लोगों को याद होगा कि जब आ, लिस्ट पढ़ी थी आपने तो वहां पे स्क्वायर ब्रैकेट लगते थे, मगर एक टपल में स्टूडेंट सर्कुलर ब्रैकेट लगते हैं। जो भी डेटा सर्कुलर ब्रैकेट में एनक्लोज किया जाता है वो टपल कहलाता है, ठीक। जैसे कि एक छोटे से एग्जांपल से समझाता हूं, एक टी नाम की टपल बनाता हूं और सर्कुलर ब्रैकेट में seven, twenty four, nineteen, fifty six, ठीक। तो अब ये क्या बन गया स्टूडेंट, ये जो टी है वो एक टपल बन गई, T is a tuple here, ठीक। अब सर ये तो बिल्कुल लिस्ट जैसा ही है, बस स्क्वायर की जगह सर्कुलर ब्रैकेट ही तो है। हाँ भाई बिल्कुल लिस्ट जैसा ही है। मैं अभी डेफिनेशन में ये पॉइंट भी नोट कराऊंगा कि एक टपल जो है वो बिल्कुल लिस्ट जैसी होती है, बस फर्क इतना होता है कि एक लिस्ट म्यूटेबल होती है, मतलब उसमें चेंजेस अलाउड होते हैं, और एक टपल में चेंजेस अलाउड नहीं होते हैं, ठीक है। आगे लिखते हैं, a tuple is similar to list, but the only difference between list and tuple is that a tuple is mutable, sorry immutable. Immutable मतलब values cannot be changed. मैंने अपनी सीरीज में immutable और mutable में डिफरेंस लिखा है स्टूडेंट्स, cannot change, आगे लिख भी देता हूं मैं, यहाँ पे चेंज नहीं किया जा सकता। Whereas list can, list is mutable, that is उसमें वैल्यू चेंज हो सकती है, वैल्यूज कैन चेंज। और आपने अगर लिस्ट की वीडियोस देखी है तो आपने देखा है हमने कई सारे क्वेश्चन ऐसे करे हैं जहां पे हमने वैल्यू को चेंज किया है, ठीक है स्टूडेंट्स। तो ये पॉइंट भी क्लियर हुआ कि टपल जो है वो बिल्कुल लिस्ट जैसा ही होता है, बस फर्क इतना है कि भाई एक लिस्ट म्यूटेबल होती है और टपल इम्यूटेबल होता है, ठीक। और यहाँ पे ना बट द ओनली डिफरेंस की जगह हटा दो, बट द डिफरेंस लिखो बस, क्योंकि डिफरेंसेस और भी एक दो हैं, वो मैं आपको आगे बताऊंगा क्या क्या हो सकता है क्या क्या नहीं हो सकता, ओनली वर्ड हटा दो, ठीक स्टूडेंट्स। तो ये बात क्लियर हुई। अब मैं आपको कुछ टपल्स यहाँ पे बना के दिखाता हूँ, एक एक करके टपल्स दिखाऊंगा और कैसे वो बनी है, कैसे वो ऑपरेट करेंगे या कैसे आप बना सकते हो, वो सारी बातें, ठीक। तो सबसे पहले हम सीखेंगे कि अगर सर हमें कोड में एक एम्प्टी टपल बनानी है, एक एम्प्टी टपल बनानी है तो हम कैसे बना सकते हैं। तो उसके लिए हेडिंग डालते हैं क्रिएटिंग, और सारा रन करके भी देखेंगे students, creating an empty tuple.
एम्प्टी टपल। करना क्या है एम्प्टी टपल बनाने के लिए, एक टी नाम का वेरिएबल बनाओ, सर्कुलर ब्रैकेट ओपन क्लोज कर दो, बस ऐसे ही बस हो गई एम्प्टी टपल। यहाँ पे मैं कमेंट बना के लिख भी देता हूँ कि एक एम्प्टी टपल है, उसमें कुछ डेटा नहीं डालना आपने, ठीक। और प्रिंट कर दो टी को, हालांकि स्क्रीन पे कुछ आएगा नहीं, बस वही circular bracket open close blank आ जाएंगे, मगर ये दिखाने के लिए एम्प्टी टपल बनी है, मैं आपको इस टी वेरिएबल का डेटा टाइप दिखा देता हूँ, टाइप ऑफ टी। इससे आपको प्रूफ मिल जाएगा कि हाँ टाइप डेटा टाइप टपल ही दिखा रहा है, मतलब वो टपल ही बनी है। रन करें कोड को एक बार, ये देखो सबसे पहले आया एम्प्टी ब्रैकेट क्योंकि हमारी टपल एम्प्टी है, और फिर क्लास टपल लिखा हुआ है, क्यों? क्योंकि हमारा जो टी है वो टपल टाइप का डेटा है। क्लियर हुई बात? तो पहला एग्जाम्पल सभी को होप क्लियर कि एक एम्प्टी टपल कैसे बनती है, ठीक। इसे मैं कमेंट कर देता हूँ, जो जो टॉपिक मैं कराता चलूंगा उसे मैं कमेंट बनाता चलूंगा स्टूडेंट्स, ताकि आप नोट भी कर लो बाद में और हम आगे भी चल सकें। नेक्स्ट एम्प्टी टपल बना ली हमने। सेकंड सीखेंगे हम creating a tuple of integers. अगर इंटीजर्स की टपल बनानी है तो बस कुछ खास नहीं, टी बनाओ, टी में सारे सर्कुलर ब्रैकेट में इंटीजर्स दे दो। डायनेमिक नहीं सिखा रहा स्टूडेंट्स, अभी मैं स्टैटिक सिखा रहा हूं, ठीक। ये आपकी एक कैसी टपल हो गई, इंटीजर टपल। प्रिंट टी, तो यही tuple as it is display हो जाएगी, और प्रिंट टाइप ऑफ टी करके दिखाता हूं ताकि आपको ये पता लगे कि ये भी एक टपल बनी है, ठीक है। रन करते हैं फिर से कोड को, आप देखोगे कि टपल डिस्प्ले होती है और क्लास टपल टाइप में क्लास टपल लिखा हुआ आता है, मतलब ये भी ठीक है। इंटीजर की टपल भी हो गई। अब स्टूडेंट्स अगर इंटीजर की टपल की बजाय आपको डेसिमल की टपल बनानी है तो बस करना क्या है भाई, अंदर डेसिमल नंबर दे दो। स्ट्रिंग की टपल बनानी है तो अंदर कैरेक्टर्स दे दो। अब मैं आपको एक मिक्स्ड टपल बना के दिखा देता हूँ, creating a mixed tuple. Last वाली टपल जो सिखाऊंगा ना स्टूडेंट्स, वहां थोड़े कंफ्यूजन है, उसको ध्यान से समझना, ठीक है। बताऊंगा अभी कैसे। Creating a mixed tuple, mixed tuple में क्या है भाई, मल्टीपल टाइप का डेटा होना चाहिए, तो T is equals to seven twenty thirty four Prince. देखो एक जगह इंटी, दो जगह इंटीजर है, एक जगह स्ट्रिंग है और एक जगह डेसिमल नंबर भी दे देता हूँ, 45.6। प्रिंट करते हैं टी और प्रिंट कर देते हैं type of T, tuple print हो जाएगी। रन करते हैं कोड को जरा, ये देखो स्टूडेंट्स, ये आ गई टपल और उसका टाइप टी, ठीक। तो होप ये भी सभी को क्लियर हुआ, ठीक। अब आता हूं मैं लास्ट केस पे, जो मैं बता रहा हूं थोड़ा कंफ्यूजिंग है।
आपने ये तो देख लिया कि सर हमें एम्प्टी टपल बनानी है तो कैसे बनेगी, डेटा के साथ टपल बनानी है तो कैसे बनेगी। अब कंसेप्ट आता है creating a tuple with single element. ये सबसे बड़ी कंफ्यूजन है बच्चों के लिए। अब आपको लग रहा होगा सर अभी इसमें क्या कंफ्यूजन है, सिंगल एलिमेंट में क्या हम सर्कुलर ब्रैकेट में एक नंबर डाल देंगे। देखते हैं एक बार। देखो भाई, मैं लिखता हूं टी सिंगल एलिमेंट, जो आपके दिमाग में अभी चल रहा होगा वो मैं आपको बता रहा हूं। सर्कुलर ब्रैकेट 45 सर हो गई, बस यही तो है, सिंगल एलिमेंट की टपल बन गई। ठीक है, देखते हैं, देखते हैं एक बार कि ये टपल बनी भी है कि नहीं। प्रिंट करते हैं class, oh sorry type T, run करते हैं। ध्यान से देखना स्टूडेंट्स क्या हो रहा है। रन करेंगे, भाई उसने 45 दिया और ये क्या सर, इसने तो क्लास इंट दे दिया, आपने तो यहाँ पे टपल बनाई है, आपने हमें बोला है कि जब भी डेटा सर्कुलर ब्रैकेट में आता है वो टपल हो जाता है, और यहाँ पे भी आपने डेटा सर्कुलर ब्रैकेट में डाला है तो फिर वो टपल क्यों नहीं बना। यही एक कंफ्यूजन है स्टूडेंट जो बच्चे अक्सर गलती कर देते हैं कि जब आप टपल का, टपल का सिंगल एलिमेंट का टपल बनाते हो तो आप उसमें जब सिंगल एलिमेंट डालोगे ना स्टूडेंट, सिंगल एलिमेंट डालोगे तो वो एज ए इंटीजर ट्रीट होता है हमेशा। हाँ, आप कॉमा सेपरेटेड एक और दो एलिमेंट भी डाल दोगे ना तो वो टपल बन जाएगी, कॉमा सेपरेटेड दो एलिमेंट भी डाल दोगे तो वो टपल बन जाएगी, मगर अभी के लिए ये हमेशा के लिए इंटीजर ही माना जाएगा जब एक सिंगल नंबर है। तो सर हम क्या करें ऐसा कि जिसमें हमारे पास नंबर भी एक ही रहे और हमारी टपल भी बन जाए, क्योंकि हमारे दिमाग में तो यही आ रहा है कि भाई टपल में एक सर्कुलर ब्रैकेट में सिंगल नंबर डाल दो सिंगल एलिमेंट की टपल के लिए। स्टूडेंट्स आपको बस करना क्या है, 45 सिंगल एलिमेंट ही लिखो, इसके बाद बस कॉमा लगा दो, बस इतना सा काम करो कि इसके बाद कॉमा लगा दो। अब वो देखना बदल के टपल फॉर्म में आएगी। दिखाता हूं मैं आपको, ये देख लो भाई, हो गया चेंज। तो इस सिंगल वाले कंसेप्ट को सब लोग याद रखेंगे क्योंकि ऊपर जो कंसेप्ट है उसमें कोई कंफ्यूजन नहीं है, वो इजी है, सिंपल है, पता लग गया, लिस्ट में भी पढ़ चुके हो और आपको समझ भी आ गया होगा। मगर यहाँ कंफ्यूजन है, यहाँ पे अगर आप सिंगल सर्कुलर ब्रैकेट में एक नंबर डाल दोगे तो वो इंटीजर फॉर्म में स्टोर होता है, ना कि टप्पल में। और आपको मैंने दिखाया वो रन करके, और जैसे ही आप एक कॉमा लगा के ब्लैंक छोड़ दोगे तो वो टप्पल बन जाता है। होप सभी को टप्पल की क्रिएशन, स्टैटिक एंट्री क्लियर हुई, ठीक है स्टूडेंट्स। तो यही टपल था। आज मैंने आपको टपल का इंट्रो दिया है कि टपल लिस्ट की तरह कलेक्शन ऑफ डेटा ही होता है, मगर स्क्वायर ब्रैकेट की जगह सर्कुलर ब्रैकेट में आता है। दूसरी बात, लिस्ट म्यूटेबल होती है, टपल इम्यूटेबल होता है। टपल में चेंजेस अलाउड नहीं होते, लिस्ट में अलाउड होते हैं, ठीक है। कैसे चेंजेस अलाउड नहीं होते वो मैं आगे दिखाऊंगा कोडिंग पे जब हम पहुंचेंगे। उसके बाद मैंने आपको डिफरेंट डिफरेंट तरीके की टपल्स बनाना सिखाया, ठीक। अब एक चीज और, एक पॉइंट और रह गया student, that is multiple elements की जो टपल है ना वो एक तरीके से और बन सकती है, ये या फिर और T is equals to, आप ऐसे भी लिख दोगे ना स्टूडेंट्स तो भी ये टपल ही बनेगी। आप बेशक से अपने सिस्टम पे इसे रन करके देख सकते हो। ये लिखो, ऊपर वाली स्टेटमेंट लिखो या ये वाली स्टेटमेंट लिखो, बात एक ही है, दोनों में कोई फर्क नहीं है। कॉमा सेपरेटेड लगाते ही वो automatically by default circular bracket add कर देगा। मगर लिस्ट में ऐसा नहीं होता, लिस्ट में आपको स्क्वायर ब्रैकेट लगाने ही पड़ते हैं। मगर टपल में अगर आप ना भी लगाओ और कॉमा सेपरेटेड एलिमेंट दे दो ना, तो वो टपल बना लेता है उसे खुद ब खुद। ठीक है, तो होप सभी को आज का कंसेप्ट, टपल का कंसेप्ट क्लियर हुआ। आप नोट्स यहाँ से बना सकते हो, मैंने सारी चीजें इसीलिए लिखी हुई हैं थ्योरेटिकली भी। अगर आप लोगों को आज की वीडियो अच्छी लगी हो स्टूडेंट्स तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर दो और अपने फ्रेंड्स में इस सीरीज को जितना ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर सकते हो शेयर कर दो। मैं डिटेल में PYTHON लेके चल रहा हूँ स्टूडेंट्स, एक भी टॉपिक मैंने कुछ भी अभी तक मिस नहीं किया है। ठीक, आज के लिए इतना ही। Till then keep watching and keep learning. Thank you, have a nice day everyone.